मॉर्निंग बच्चों, आज हम चक्रीय चतुर्भुज पढ़ेंगे। चक्रीय चतुर्भुज किसे कहते हैं? एक चतुर्भुज अब ए बी सी डी चक्रीय चतुर्भुज कहलाता है यदि इसके चारों शीर्ष एक वृत्त पर स्थित होते हैं। तो आपके पास ये चतुर्भुज है ए बी सी डी, ये चक्रीय चतुर्भुज है क्योंकि इसके चारों शीर्ष, ये वाला शीर्ष ए शीर्ष, बी, सी और डी, ये चारों शीर्ष क्या हैं? इसके वृत्त के परिधि के ऊपर स्थित हैं। ठीक है, इसलिए ये चतुर्भुज क्या कहलाएगा आपका? चक्रीय चतुर्भुज कहलाएगा। अब हमारे पास एक प्रमेय है कि चक्रीय चतुर्भुज के सम्मुख कोणों का योग 180 डिग्री होता है। इंपॉर्टेंट है ये प्रमेय। तो कैसे करेंगे हम? तो इसमें दिया है आपके पास क्या दिया है? एक चक्रीय चतुर्भुज ए बी सी डी, एक चक्रीय चतुर्भुज ए बी सी डी आपके पास गिवन है। ठीक है, आपको प्रूव करना है, सिद्ध करना है, सिद्ध करना है, क्या करना है कि सम्मुख कोणों का योग, चक्रीय चतुर्भुज के सम्मुख कोण, तो मैंने ये वाले इनको सिद्ध करूँ मैं, this angle plus this angle is equal to 180 degree. सम्मुख कोणों का योग क्या होता है? 180 डिग्री। इसी तरह से angle B plus angle C भी क्या होगा? 180 डिग्री होगा। ठीक है, तो हमने क्या करना है, angle A plus angle D बराबर 180 डिग्री या angle B plus angle C बराबर 180 डिग्री। तो मैं angle A plus angle D को प्रूव करूंगी बराबर 180 डिग्री। तो इसके लिए हमने क्या करना है, आपके पास हल आ गया इसका, या प्रूफ कहेंगे आप इसको। आपके पास देखिए, आपके पास जो ये चाप है, चाप कौन सी, ये वाली सी ए बी कह सकते हैं, आप बी ए सी भी कह सकते हैं, ये चाप। ठीक है, आपके पास क्या कहते हैं, यहाँ पर कितना एंगल ये सबटेंड कर रही है आपके पास, एंगल कौन सा एंगल ये है आपके पास बी ओ सी। ठीक है, बी ओ सी कर रही है। इसी तरह से तो बी ओ सी क्या हो जाएगा, इसका डबल हो जाएगा, इसका क्या हो जाएगा, डबल हो जाएगा। ठीक है, आपको पता ही है कि क्या कहते हैं, किसी चाप द्वारा वृत्त के केंद्र पर अंतरित कोण क्या होता है, वृत्त के शेष भाग, अब शेष भाग कौन सा हो गया आपके पास, ये हो गया। ठीक है, इस पर स्थित किसी बिंदु पर बने कोण का क्या होता है, दुगना होता है। तो ये करेंगे हम। अब आपके पास लिखेंगे हम क्या, चाप कौन सी, सी ए बी, चाप सी ए बी, ठीक है, वृत्त के केंद्र, वृत्त के केंद्र ओ पर एंगल बी ओ सी और वृत्त के शेष भाग पर, वृत्त के शेष भाग पर, ठीक है, कौन सा angle, angle B D C, angle B D C, या आप कह सकते हैं एंगल डी अंतरित करती है, अंतरित करती है। इसलिए आपके पास angle B O C is equal to twice of angle क्या आ जाएगा आपके पास, ये angle B D C, angle B D C आ गया। ठीक है, ये आ गया समीकरण नंबर एक। अब आपके पास ये वाली चाप, कौन सी चाप, ये वाली चाप, ठीक है, जो ये वाली चाप है, तो इस चाप को क्या कहेंगे हम, बी डी सी या सी डी बी कहेंगे। तो ये वृत्त क्या कहते हैं, वृत्त के केंद्र पर कौन सा एंगल सबटेंड करी, ये वाला एंगल सबटेंड करी है। एंगल कौन सा आपके पास, ये आ जाएगा आपके पास सी ओ बी, या इसको कहेंगे अगर ये कोण लिया आपने तो ये क्या जाएगा, प्रतिवर्ती आ जाएगा। इस एंगल का क्या होगा, ये प्रतिवर्ती एंगल होगा। ठीक है, तो हम लिखेंगे क्या, जो चाप आपके पास सी डी बी है, ये वृत्त के केंद्र पर, वृत्त के केंद्र पर, ठीक है, प्रतिवर्ती एंगल बी ओ सी और बी ओ सी और वृत्त के शेष भाग पर और वृत्त के शेष भाग पर स्थित बिंदु। अब ये आपके पास ये चाप होगी तो वृत्त का शेष भाग कौन सा हो गया, ये हो गया। तो इस पर स्थित बिंदु कौन सा हो गया, ए। स्थित बिंदु ए पर एंगल कौन सा, बी ए सी या एंगल ए अंतरित करती है, अंतरित करती है। ठीक है, इसलिए आपके पास प्रतिवर्ती angle B O C is equal to twice of angle B A C. ठीक है, तो ये वाला वृत्त के केंद्र पर बना कोण वृत्त के शेष भाग पर बने कोण का क्या होता है, दुगना होता है, twice of angle B A C. अब इन दोनों को हम क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे। अब ये देखिए किसी बिंदु के अंतर्गत बना हुआ कोण कितना होता है, 360 डिग्री होता है। ठीक है, ये बी ओ सी है तो ये इसका क्या प्रतिवर्ती कोण है। तो आपके पास या ये इसको आप एंगल बी ओ सी लिखें तो इसको प्रतिवर्ती लिखेंगे, तो आपकी मर्जी है। ठीक है, तो यहाँ से आ जाएगा समीकरण एक प्लस समीकरण दो। तो यहाँ से आ जाएगा आपके पास दोनों को angle B O C plus प्रतिवर्ती angle B O C is equal to twice of angle B D C plus twice of angle B A C. अब बी ओ सी और प्रतिवर्ती ये क्या हो जाएगा आपके पास, ये पूरा कितना हो जाएगा 360 डिग्री। तो इस पूरे की जगह क्या लिख देंगे, ये जिसको मैंने अंडरलाइन किया है इसकी जगह 360 डिग्री बराबर twice of angle B D C plus angle B A C. ठीक है, तो यहाँ से ये कॉमन आ गया दो, और दो क्या आ जाएगा इसके नीचे आ जाएगा, तो यहाँ से आ जाएगा 180 डिग्री बराबर angle B D C plus angle B A C, जो हमको क्या करना था, प्रूव करना था। या हम angle A plus angle D जैसे यहाँ पे लिखा है वैसे भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं angle A plus angle D बराबर 180 डिग्री। इसी प्रकार हम सिद्ध कर सकते हैं कि angle B plus angle C बराबर 180 डिग्री। तो एंगल बी और सी के लिए कैसे करेंगे? अगर माना आप ये नहीं करना चाहते हैं तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा, आपको इसको और इसको ज्वाइन करना पड़ेगा, तब इसी तरह से आपको करना है। ठीक है, तो angle A plus angle D एक सौ अस्सी दिखा दिया, इसी प्रकार ये भी कर सकते हैं हम, तो हमको करने की जरूरत नहीं है। या आप क्या कहते हैं angle B plus angle C एक सौ अस्सी दिखा रहे हैं तो इसको इसी प्रकार लिख देंगे। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, आपको इनको ज्वाइन करना पड़ेगा, फिर एंगल बी और एंगल सी को दिखा सकते हैं, और इसी प्रकार angle A plus angle D एक सौ अस्सी डिग्री होता है। ये आपकी मर्जी है। ठीक है, तो ये हमने प्रूव कर दिया। Thank you.